आज की वीडियो में गाइस हम लोग बात करने वाले हैं वन प्लस के Oxygen OS 15 based on Android 15 के फर्स्ट बीटा update के बारे में। जैसा कि आपको पता ही है, चाइना के अंदर update है वो इंडिया कंट्री से काफी पहले आ जाता है। सो आज की इस वीडियो में कंप्लीट फीचर्स हैं वो मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसा कंट्रोल सेंटर है वो आपको इस update के अंदर मिलेगा। अभी आपको जैसा कि कुछ ऐसा मिलता है ना, तो काफी सारे चेंजेस हैं वो यहाँ पर होने वाले हैं, जैसे कि लॉक स्क्रीन कस्टमाइजेशन। तो वीडियो को एंड तक वॉच करते रहिए। वीडियो आपको ये पसंद आती है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लेना, ताकि फ्यूचर में जैसे ये update इंडिया में रिलीज होगा तो वीडियो आपको हमारे चैनल पे देखने को मिल जाएगी। सबसे पहले आप लोग update का लेआउट है वो यहाँ पर देख सकते हो और ये जो स्क्रीनशॉट आप लोग स्क्रीन पे देख रहे हो वो है वन प्लस ट्वेल्व स्मार्टफोन का। चाइनीज लैंग्वेज के अंदर वन प्लस लिखा गया है और ट्वेल्व update है वो मेंशन किया गया है। और आपको पता नहीं है तो बता दूं, चाइना कंट्री के अंदर आपको ऑक्सीजन ओएस है ना वो वन प्लस के स्मार्टफोन के अंदर नहीं मिलता है। वहां पर कलर ओएस चलता है ओप्पो और वन प्लस दोनों ही ब्रांड के अंदर। तो आप लोग देख सकते हो कलर ओएस 15 का आपको यहाँ पर लोगो है वो मिल जाता है। बाकी इसका नया इंटरफेस है वो फाइनली सामने निकल के आ चुका है। और ये जो सेम इंटरफेस है वो आप लोग देख सकते हो कलर ओएस update का, जहां पर Oppo Find X7 Ultra जो कि ओप्पो का फ्लैगशिप स्मार्टफोन है उसके अंदर आपको कुछ ऐसा लेआउट मिलता है। और Realme UI है वो भी यहाँ पर सेम है। सो Realme C55 उसका भी आप लोग देख सकते हो लेआउट है ना वो कुछ ऐसा दिया गया है। बात करें हम लोग पहले फीचर के बारे में जो कि है चार्जिंग एनिमेशन। तो गाइस इसकी चार्जिंग एनिमेशन है वो कंप्लीटली यहाँ पर चेंज कर दी गई है ओप्पो और वन प्लस की तरफ से। कुछ आपको इस टाइप की नई डिजाइन है वो देखने को मिलती है और स्क्रीनशॉट के अंदर आपको पता ही है अच्छे से एनिमेशन है वो यहाँ पर विजिबल नहीं रहती है। सो आप लोग यहाँ पर ये जो डॉट्स डॉट्स देख पा रहे हो ना, मेरे को लगता है इसके अंदर भी एनिमेशन है वो यहाँ पर ओप्पो और वन प्लस की तरफ से ऐड की गई है। अब यार वो तो update आने के बाद में बता सकते हैं कैसी एनिमेशन है ना वो यहाँ पर लगने वाली है। बाकी इसका जो First Look है ना वो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। ऑक्सीजन ओएस 15 के सबसे बड़ा जो चेंज लॉग है वो आपको मिलेगा कंट्रोल सेंटर के अंदर। और ये चीज है ना वो मैं आपको काफी पहले से बोल रहा हूँ, काफी सारे यूजर है ना वो यहाँ पर सोच रहे हैं कि ये वाला कंट्रोल सेंटर ओप्पो और वन प्लस की तरफ से अभी अभी यहाँ पर नए स्मार्टफोन के लिए प्रोवाइड किया गया है, तो ये चेंज नहीं होगा काफी सालों तक। तो गाइस ऐसा नहीं है, ये जो डिजाइन है वो काफी जल्दी पुरानी होने वाली है और आपको यहाँ पर कुछ इस प्रकार की नई डिजाइन है वो देखने को मिलेगी। तो एक बार कमेंट में जरूर से बताना कि वन प्लस की तरफ से ये जो नए नए चेंजेस हैं वो यहाँ पर यूआई के अंदर किए जा रहे हैं वो आपको अच्छे लग रहे हैं या फिर बुरे लग रहे हैं, क्योंकि थोड़े ही दिन पहले इनकी तरफ से ये वाला कंट्रोल सेंटर है वो यहाँ पर प्रोवाइड किया गया था और अभी कुछ ही दिनों के अंदर आपको ऐसा कंट्रोल सेंटर है वो सभी वन प्लस के स्मार्टफोन के अंदर मिलेगा। सबसे पहले यहाँ पर एक परमानेंट आपको विजेट है वो मिलेगा जो कि मीडिया प्लेयर आप लोग कह सकते हो। इसके अंदर आपको यूआई के अंदर चेंजेस मिल सकते हैं। बाकी प्ले पोज है ना वो बटन आपको सेम देखने को मिलते हैं। बाकी बात करें ब्राइटनेस स्लाइडर के बारे में, ब्राइटनेस स्लाइडर है उसकी यहाँ पर स्टाइल हल्की सी यहाँ पर राउंड की गई है, जैसे कि ये थोड़ी अलग मिलती है और ये यहाँ पर और भी ज्यादा राउंड हो चुकी है। साथ ही में आप लोगों को वॉल्यूम एडजस्ट करने का स्लाइडर मिल जाता है। नीचे आपको वाईफाई और जो ब्लूटूथ है उनके टोगल्स मिल जाते हैं। सो इनके जो कॉर्नर्स है ना वो काफी ज्यादा यहाँ पर राउंड कर दिए गए हैं और मेरे हिसाब से ये जो स्मार्ट डिवाइस वाला ऑप्शन है वो यहाँ पर इतना बड़ा उसका एक ऑप्शन ऐड किया गया है, तो मुझे तो पर्सनली ये पसंद नहीं आई ये चीज। बाकी नीचे की तरफ आप लोग देख सकते हो आइकन्स वगैरह है ना वो आपको कुछ ऐसे देखने को मिलते हैं। जैसा कि गाइज आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हो अभी टॉर्च का आइकन है वो आपको कुछ ऐसा देखने को मिलता है और जल्दी ही ये वाला जो आइकन है वो आपको कुछ ऐसा देखने को मिलेगा और इसके अंदर आपको यूआई के अंदर भी काफी सारे चेंजेस हैं वो यहाँ पर मिलेंगे। तो सारे ही आइकन्स हैं वो यहाँ पर चेंज हो चुके हैं कंट्रोल सेंटर के। गूगल से मैंने ये वाला स्क्रीनशॉट है वो यहाँ पर ट्रांसलेट किया है, तो आप लोग वीडियो को पॉज करके यहाँ पर काफी सारी चीजें है ना वो यहाँ पर रीड कर सकते हो। थर्ड चेंज आपको मिलेगा यूआई के अंदर। देख सकते हो कंट्रोल सेंटर वाला ऑप्शन हमने यहाँ पर ओपन करके रखा है। एक तो आपको ऑप्शन मिलेगा स्प्लिट मोड का, जिसके अंदर सारे ही ऑप्शन है वो विजिबल रहेंगे। सेकंड आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा क्लासिक मोड का, जिसके अंदर आपको मेन मेन कंट्रोल्स मिलेंगे कुछ टॉगल्स के साथ में, और नीचे आपको सारे ही कंट्रोल के जो डिवाइस है ना वो यहाँ पर देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट फीचर है वो आपको मिलेगा डायनेमिक आइलैंड। अब यार गाइस ये वाला फीचर iOS के अंदर आ चुका है और आपको पता ही है आज के टाइम पे वन प्लस की तरफ से काफी सारे फीचर है ना वो यहाँ पर किए जा रहे हैं एप्पल आईफोन से। तो आपको पता ही है आईफोन के अंदर आपको डायनेमिक आइलैंड है वो देखने को मिलता है। तो सेम टू सेम ऐसा ही फीचर है ना वो आपको कट कॉपी पेस्ट वाला वन प्लस के oxygen OS 15 update के अंदर भी मिल जाएगा। स्टेटस बार के आप लोग लोगो है वो देख सकते हो, वाईफाई का लोगो है वो अभी आपको कुछ ऐसा मिलता है जो कि आगे चल के कुछ यहाँ पर ऐसा देखने को मिलेगा। और यहाँ पर नंबर है ना वो भी यहाँ पर ऐड कर दिया गया है। चार्जिंग का लेआउट है वो भी यहाँ पर चेंज हो चुका है। बाकी डायनेमिक आइलैंड है इसके अंदर आपको कुछ और ऑप्शन मिलेंगे, जैसे कि आपका फोन हो सकता है उसके अंदर आपको पंच होल डिस्प्ले वाला ऑप्शन है ना वो यहाँ पर मिलता है कैमरा का। तो ये जो ऑप्शन है ना, जो लेआउट है कैमरा का वो तो यहीं पे रहेगा। इसके साइड में आपको एक डायनेमिक आइलैंड है वो मिल जाएगा और ये जो कैमरा है इसके लेफ्ट साइड में और इसके राइट साइड में आपको यहाँ पर कुछ इस प्रकार के नोटिफिकेशन है वो भी देखने को मिलेंगे। तो दिखने में ये वाली चीज है ना वो यहाँ पर काफी सही लग रही है। नेक्स्ट चेंज आपको मिलेगा जो कि oxygen OS 15 update का मेरे हिसाब से सबसे बड़ा चेंज है या फिर सेकंड सबसे बड़ा चेंज है। फर्स्ट तो कंट्रोल सेंटर हो गया, सेकंड आपको मिलेगा लॉक स्क्रीन कस्टमाइजेशन। काफी पहले मैंने एक वीडियो अपलोड करी थी जिसके अंदर मैंने आपको बताया था oxygen OS 15 update के अंदर आपको लॉक स्क्रीन कस्टमाइजेशन है वो देखने को मिलेगी और इसका थंबनेल आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हो। चैनल पे ये वाली वीडियो काफी पहले मैंने अपलोड करी थी और फाइनली oxygen OS 15 update के अंदर आपको लॉक स्क्रीन कस्टमाइजेशन है उसका यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिलेगा। सबसे पहले इसके अंदर आपको एक ब्लर का ऑप्शन है ना वो यहाँ पर मिलेगा और जैसे आप लोग क्लिक कर दोगे तो ये जो नॉर्मल वॉलपेपर है ना वो यहाँ पर कुछ इस प्रकार का क्रिएट हो जाएगा। तो ऐसे काफी सारे फीचर है ना वो भी मिलेंगे। अभी तो गाइज आप लोग स्क्रीनशॉट है इसी के जरिए फीचर है ना वो यहाँ पर समझिए। बाकी जैसे ये update है ना वो यहाँ पर अवेलेबल होगा, सबसे पहले वीडियो आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी, तो इसी बात पे आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। सेकंड स्क्रीनशॉट है, इसके अंदर आप लोग देख सकते हो कैंसिल और अप्लाई का आपको ऑप्शन मिलता है और ये कुछ इस टाइप का वॉलपेपर है। इसके अंदर आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, फर्स्ट है स्टाइल का, सेकंड है वॉलपेपर, थर्ड है डेप्थ। तो वॉलपेपर के अंदर आप लोग वॉलपेपर है ना वो चेंज कर पाएंगे। बाकी ये जो स्टाइल वाला ऑप्शन है इसके अंदर आप लोग ये जो वॉलपेपर है ना उसको यहाँ पर कस्टमाइज कर पाएंगे। स्टाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में कुछ इस टाइप का लेआउट है ना वो यहाँ पर ओपन होगा। स्टेटस बार के लोगो है वो आप लोग देख सकते हो। साथ ही में इतने सारे ऑप्शन है वो यहाँ पर अवेलेबल हो जाएंगे। अब आप लोग क्या कर सकते हो, सबसे पहले ये जो क्लॉक है उस पर क्लिक करके इसकी तीन डिजाइन है उनमें से कोई भी एक डिजाइन है वो आप लोग चूज कर सकते हो। जैसे कि फर्स्ट ये है, सेकंड ये, थर्ड ये। तो जैसे कि इस फोन के अंदर ये वाली स्टाइल है ना वो अप्लाई है। नीचे आपको काफी सारे फॉन्ट्स के ऑप्शन है वो अवेलेबल देखने को मिलेंगे, जिसको कि आप लोग राइट साइड में स्वाइप करके ऐसे आपको 12 टोटल फॉन्ट्स हैं वो मिलेंगे। इसकी साइज है वो आप लोग एडजस्ट कर पाओगे। मान लो ये जो फॉन्ट है वो आपको थोड़ा बड़ा करना है तो यहाँ से साइज है वो एडजस्ट कर सकते हो। और नीचे आपको काफी सारे कलर के ऑप्शन है वो देखने को मिलते हैं, जैसे कि अभी ये व्हाइट कलर है वो यहाँ पर अप्लाई है। आप लोग इसके अंदर पर्पल या फिर ब्लू कलर अप्लाई करोगे तो वो चीज है ना वो यहाँ पर इस क्लॉक वाले ऑप्शन के अंदर अप्लाई हो जाएगी। होम स्क्रीन है उसके अंदर भी आपको काफी सारे चेंजेस हैं वो देखने को मिलेंगे, जैसे कि एक ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल है ब्लर, सेकंड है वॉलपेपर, थर्ड है कलर, फोर्थ है मैच लॉक। तो मेरे हिसाब से जो मैच लॉक है उसके लिए जैसे कि लॉक स्क्रीन के अंदर वॉलपेपर अप्लाई है वही सेम वॉलपेपर है वो हमारी होम स्क्रीन है उसके अंदर अप्लाई हो जाएगा। इस वाले ऑप्शन को आप लोग सिलेक्ट करोगे। कलर वाला ऑप्शन मैंने आपको ऑलरेडी समझा दिया है। वॉलपेपर आप लोग यहां से चेंज कर पाओगे और ये जो ब्लर ऑप्शन है उस पर क्लिक करके देख सकते हो पूरा का पूरा यहाँ पर वॉलपेपर है ना वो यहाँ पर ब्लर हो चुका है। तो ये वाला सेम ऑप्शन है वो आपको आईफोन के अंदर काफी पहले से देखने को मिलता रहा है। अब मैं ऑक्सीजन ओएस को यहाँ पर ये नहीं बोलूंगा कि बेकार ओएस है, लेकिन जहां से ये फीचर कॉपी किया गया है वो भी आपको यहाँ पर बताना जरूरी है। अब इस वाले स्क्रीनशॉट के अंदर भी एक और चीज है वो आप लोगों को यहाँ पर पता चल गई होगी कि हमारी जो होम स्क्रीन है यहाँ पर मेंशन किया गया है, इसके अंदर ये वाला एक कलर है वो हमने यहाँ पर ऐड करके रखा है। अब इससे आप लोग इसका जो इंटेंसिटी है वो कम ज्यादा कर सकते हो। जैसे कि अभी यहाँ पर अप्लाई है तो ये वाला कलर और ये जो वॉलपेपर है इसका कलर आप लोग देख सकते हो, दोनों एकदम मैचिंग में है। तो इस साइड हम लोग इसको करेंगे ना तो वॉलपेपर का कलर है वो कुछ ऐसा अप्लाई हो जाएगा। तो यार मेरे को तो काफी ज्यादा एक्साइटमेंट है ना वहां पर हो चुकी है oxygen OS 15 update को ट्राई करने की। थोड़ी देर पहले गाइज मैंने आपको बताया था जैसा कि वॉलपेपर हमारी लॉक स्क्रीन के अंदर अप्लाई है, उसके अंदर हम लोग एक चीज है वो यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, जो कि है ये मैच लॉक। इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो देख सकते हो लॉक स्क्रीन के अंदर ब्लैक कलर का वॉलपेपर है वो अप्लाई है। तो उसी टाइप का एक नया वॉलपेपर है जो कि एआई की मदद से जनरेट हो सकता है, या फिर Realme UI Oxygen OS या फिर कलर OS है ना, उसके अंदर प्री इंस्टॉल्ड कुछ वॉलपेपर्स हैं वो हमें मिल सकते हैं। सो ऑटोमेटिकली जो कलर है ना वो चूज हो जाएगा होम स्क्रीन के अंदर भी, और यहां से आप लोग इस चीज को अप्लाई कर पाएंगे। अब ये एक नया स्क्रीनशॉट है वो सामने निकल के आया है। मुझे तो इसके अंदर ज्यादा चीजें है ना वो समझ में नहीं आ रही है। अगर आपको पता चल रहा है कि कौन-कौन से चेंजेस हमें एक्स्ट्रा मिलेंगे तो आप लोग बता सकते हो कमेंट सेक्शन के अंदर। बाकी गाइज मेरे को थोड़ा बहुत आइडिया लग रहा है कि ये वाला जो पेज है ना वो हमारे फोन के अंदर जैसे कि पर्सनलाइजेशन का ऑप्शन मिलता है सेटिंग ऑप्शन के अंदर ये वाला वॉलपेपर्स एंड स्टाइल, तो आप लोग इसके अंदर देख सकते हो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन है वहां पर मेंशन किया गया है। सो इसका लेआउट है ना वो चेंज होके कुछ ऐसा हमें देखने को मिलेगा। ये मेरे हिसाब से होम स्क्रीन है और ये लॉक स्क्रीन है और ये ऑलवेज ऑन डिस्प्ले है, उसका आप लोग लेआउट है वो देख सकते हो, और ये आइकन्स का लेआउट है ना वो हो सकता है। तो आप लोगों को क्या ये चीज सही लग रही है बताना जरूर से कमेंट सेक्शन के अंदर। अब आप लोग ये एक नई चीज है ना वो यहाँ पर देख सकते हो, जहां पर वॉलपेपर तो काफी ज्यादा सिंपल होगा लेकिन फिल्टर्स के ऑप्शन आपको काफी सारे देखने को मिलेंगे। तो जैसे कि हमने ये वाला फिल्टर है ना वो अप्लाई कर दिया है, तो वॉलपेपर के अंदर जैसे कि नथिंग का वॉलपेपर होता है उसके अंदर लाइंस होती है ना, कुछ वैसी ही लाइंस है ना वो आपको oxygen OS 15 update के अंदर मिलेंगी। तो काफी सारे फिल्टर के ऑप्शन है ना वो हमें देखने को मिलेंगे। बाकी ये एक और नया स्क्रीनशॉट है वो सामने निकल के आया है, इसके अंदर भी आप लोग देख सकते हो मल्टीपल लॉक स्क्रीन और होम स्क्रीन के सेटअप्स हैं वो हम लोग ऐड कर पाएंगे, और इसकी जो इमेज है वो मैं आपको आगे दिखाने वाला हूं। और वन क्लिक के अंदर जिस सेटअप को आपको अप्लाई करना है वो आप लोग इजीली कर पाएंगे। और ये सभी चीजें ना वहां पर कॉपी की गई है सैमसंग के वन यूआई से, क्योंकि उसके अंदर भी कुछ इसी प्रकार की शेप है वहां पर अवेलेबल हुई थी वन यूआई 6.1 update के अंदर। सैमसंग का फोन आपके घर में है तो आप लोग इस चीज को ट्राई कर सकते हो। अब ये वाली इमेज है वो आप लोग देख सकते हो, बड़ी होके कुछ आपको ऐसी मिलेगी। ये तीन आपको ऑप्शन मिलेंगे जो कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में यहाँ पर बता दिया था। काफी ज्यादा रिसर्च करने के बाद में होम स्क्रीन की जो इमेज है ना वो यहाँ पर मिली है और वो कुछ आपको यहाँ पर ऐसा देखने को मिलेगा। वैसे ये Realme UI है ना उसकी इमेज है, लेकिन आप लोग इससे आइडिया लगा सकते हो। Oxygen OS 15 का भी जो लेआउट है वो यहाँ पर आपको चेंज देखने को मिलेगा। तो इसके अंदर आपको एक चेंज मिलेगा स्टेटस बार के अंदर। स्टेटस बार के अंदर जितने भी लोगो है उनको यहाँ पर रीडिजाइन किया जाएगा वन प्लस की तरफ से। जो Oxygen OS 15 based on Android 15 का ऑफिशियल update और बीटा update है वो आपको इन सभी वन प्लस के स्मार्टफोन के अंदर मिलेगा। और सबसे पहले इंडिया में update है वो आपको वन प्लस ट्वेल्व स्मार्टफोन के लिए मिलेगा। उसके बाद में OnePlus twelve R, OnePlus eleven, OnePlus eleven R, OnePlus ten pro, OnePlus ten T, OnePlus ten R, तो कंप्लीट वन प्लस टेन की और इलेवन की और ट्वेल्व की आपको सीरीज मिल जाती है।
नोड का जो लाइनअप है उसके अंदर आपको सबसे पहले OnePlus Nord 3 के अंदर update है वो मिल सकता है। उसके बाद में OnePlus Nord CE three, OnePlus Nord CE three Lite five G और अभी जो रिसेंटली OnePlus की जो Nord 4 की सीरीज है वो यहाँ पर रिलीज हुई है, इंडिया के अंदर लॉन्च हुई है, उन सभी स्मार्टफोन को भी आप लोग यहाँ पर ऐड कर सकते हो। ऐसा मत, मत बोलना कि इस लिस्ट के अंदर हमारे डिवाइस का नेम है वो ऐड नहीं है। हो सकता है ये वाली लिस्ट है वो थोड़ी पुरानी हो, लेकिन इन सभी फोन के बाद में जितने भी OnePlus के स्मार्टफोन है ना वो यहाँ पर लॉन्च हुए हैं, उन सभी के अंदर आपको OxygenOS 15 का update है वो यहाँ पर जरूर से देखने को मिलेगा। तो गाइस यही था इस वीडियो के अंदर। वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लेना। और आप लोग हमारे OnePlus के OxygenOS 15 update के टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ऑलरेडी 11,000 प्लस सब्सक्राइबर हैं वहां पर ज्वाइन है और ये सभी फीचर हैं वो मैंने आपको यहाँ पर पहले ही बता दिए थे। सो मैं मिलता हूं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।